उत्तर प्रदेश के प्रमुख और द्योगिक शहर कानपूर को बहतर हवाई संपर्क प्रदान करने हेतू राज्जी के माननिय मुख्य मंत्री श्री योगी आदितिनाथ एवं माननिय केंदरिय नागर विमानन मंत्री श्री जोतिर आदिति सिंधिया ने नव निर्मित सिवि इस अफसर पर केंद्रिय नागर विमानन राज्यमंत्री, जर्नल डॉक्टर वीके सिंग, भारतिय विमान पत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष श्री संजीव कुमार समेत अन्य गर्माने अतिथी उपस्तित रहे इस अफसर पर कारे हो रहा है और किया सकते हैं कि आने वाले समय में उत्तर प्रदेश के अंदर लगभग हर कमिश्चारी अस्तर पर एक यह पुर्ड अवस्य होगा और लोगों के आवाकमन को और सहब समर बनाने के लिए गानपुर एक चमक्तवा सितारा उत्तर प्रुदेश का नहीं लेकिन देश का चाहर गानपुर आज चमक्तवा सितारा है और भविश्य में आगे भी रहेगा और ये टर्मिनल जो हमारा है उस चमक्तवे सितार में चार चांग लगाने का कारी करेगा आधोनिक सुविधाओं के साथ कानपुर हवायडे का नया सिविल एंकलेव 6243 वर्ग मीटर शेतर में फैला है जिसे 150 करोणों के से अधिक की लागत से तैयार किया गया है टर्मिनल भवन का बहरी भाग कानपुर के प्रसिद जेके मंदिर की वास्तुकला को दर्शाता है वही भवन स्थानिय कला और शहर के प्रमुख वैक्तितों के चितरों से सुसजित है ये टर्मिनल वेस्ततम समय के दौरान 400 यात्रियों को सेवा प्रदान करने की शमता रखता है कानपुर एरपोर्ट पर नए एप्रन का निर्मान भी किया गया है जहां A321 वह B737 प्रकार के तीन वीमानों की पार्किंग की सुविधा उपलब्द है अब एक अच्छा हवायड़ा कानपुर को मिला है कानपुर क्योंकि उद्योग नगरी है यहां से लोगों को जाने में सुविधा होगी यहां से हम यह भी देखेंगे कि जो कार्गो जाता है धीरे-धीरे उसके लिए भी भढ़ोतरी होगी और तक्रीबन एई ने इसके उपर 150 करोड के करीब खर्च किये पूरी सेंट्री एर कंडिशन बिल्डिंग है कनेक्टिविटी जो है सबसे इंपॉर्टेंट है डवलोप्मेंट के लिए बिजनस्मेन इंडिस्टिलिस्ट चाहते हैं कि जहां भी उनका बेस है वहां से एक ही दिन में कुछी समय में जाके आ सके ट्रेवलर्स भी फास्ट जाना चाहते हैं बिजनस्मेन भी फास्ट जाना चाहते हैं तो उस दिरिश्ट्री से देखा जाए तो कानपूर का जो पुराना एरपूर्ट था चोटा पढ़ना लगा था ये एरपूर्ट काफी बढ़ा है भारती विमान पत्तन प्राधिकरण देश भर में हवाई यात्रा को सुगम और सुरक्षित बनाने की ओर अगरसर है इसी दिशा में आधोनिक सुविधाओं के साथ नए टर्मिनल भवनों का निर्मान और विस्तार किया जा रहा है कानपूर में बना नया सिविल इंकलेव इसी श्रिंखला की एक महतपूर्ण कड़ी है जिससे हवाई यात्रा करने वालों की संख्या में बहुतरी होगी वशेत्र का आर्थिक विकास होगा